सो हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ashu में। सो स्टूडेंट्स, इस वाली वीडियो में हम aurelia के बारे में बात करेंगे, Jellyfish के बारे में, जो कि ये पार्ट फोर है। इसके अंदर हम circulation के बारे में बात करेंगे, circulatory system of aurelia का, इनमें respiration और excretion भी आ जाएगा। सो, पिछले तीन पार्ट में हमने है वो पहले वाले पार्ट में हमने है वो उसका क्लासिफिकेशन देखा aurelia का, हैबिट एंड हैबिटेट्स देखा और मॉर्फोलॉजी देखा। Then second part में हमने उसके है वो जो जर्म लेयर होता है डिप्लोब्लास्टिक एपिडर्मिस और गैस्ट्रोडर्मिस के बारे में देखा, एंड जो बीच वाला पार्ट मीजोग्लिया वाला पार्ट है वो हमने देखा, निमेटोसिस्ट सेल्स है उसके बारे में देखा। Then third part में हमने वो देखा डाइजेशन के बारे में। ओके, सो ये डाइजेस्टिव वाला पार्ट है वो थर्ड पार्ट में हमने देखा पूरा किस प्रकार से वो ये सिस्टम है वो काम करता है। अब इस वाले पार्ट में हम देखने वाले हैं circulation के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं फिर circulation का। So circulation of water in aurelia. Okay, so the the circulation of water is due to the beating of cilia of the gastrodermal cells lining to the gastrovascular canal. It circulate through the gastrovascular canal system along the fix route. Okay, so आपने पीछे वाले पार्ट्स नहीं देखे तो वो देख लेना चाहिए, मैं ज़्यादा फोर्स नहीं करूँगा, लेकिन वहाँ से वो समझ में आ जाता है कि क्या gastrovascular canal है, क्या गैस्ट्रोडर्मिस सेल्स होती है, ठीक है, क्या वो ये लाइनिंग फ्लैजिलेटर ये सीलिया लाइक लाइनिंग होती है, वो सारा क्योंकि पीछे हमने पढ़ लिया है, ठीक है। तो लेकिन अभी हम इसमें अगर हम देखें जो aurelia होता है, ये जो नीचे वाला पार्ट अगर हम देखें माउथ वाले पार्ट से ये अंदर वाला पार्ट आ जाता है, बॉडी के अंदर वाला जो गैस्ट्रिक वाला पार्ट है, यहाँ पे four lobe kind of gastric pouches होते हैं, स्टोमच है वो चार लोब में है वो डिवाइडेड रहता है। सो ये अंदर वाली जो लाइनिंग होती है वो होती है गैस्ट्रिक लाइनिंग है ना, गैस्ट्रोडर्मिस की लाइनिंग, यहाँ पे kind of cilia like structure होती है जो कि मूव करते हैं और वाटर को मूव कराते हैं इधर canal system में, ठीक है। ये gastric pouches आगे की तरफ एक्सटेंड रहते हैं canal system में, ठीक है। तो वो canal system से होकर है वो वाटर है वो मूव करता है। जैसे कि ये नीचे वाला पार्ट है, ठीक है, ये माउथ वाला पार्ट है, माउथ से यहाँ पे गैस्ट्रिक वाले पाउचेज आ गए मान लो, ठीक है। गैस्ट्रिक वाले पाउचेज, चार गैस्ट्रिक वाले पाउचेज होते हैं। ओके, सो गैस्ट्रिक वाले पाउचेज आके canal system में है वो डिवाइडेड रहते हैं। जैसे कि ये Preradial canal है, है ना, चार जैसे Preradial canal आ गई है ना, तो वैसे ही है वो इन दोनों के बीच में interradial canal आती है। तो वो canal system हम पहले ही पढ़ चुके हैं। तो उन canal system से होकर है ये वाटर है वो मूव करता है, ठीक है, ऐसे वाटर मूव करता है ऐसे। सो इनमें वैसे फोर इनमें फोर वे से वो पर रेडियल होती है, पर रेडियल कैनाल होती है फोर। ओके, एंड ये जो आप देख रहे हो रेड कलर वाली फोर इंटर रेडियल कैनाल होती है, दो पर रेडियल के बीच में ये जो आप रेड कलर की देख रहे हो ये फोर इंटर रेडियल कैनाल है। और ये जो ग्रीन कलर की ये जो स्ट्रक्चर आप कैनाल देख रहे हो वो एड रेडियल कैनाल होती है, जो कि एट नंबर एट होता है इनका, जो कि इन दो के बीच में होता है। एक ये पर रेडियल हो गई, एक ये इंटर रेडियल हो गई, इन दोनों के बीच में ये जो ग्रीन कलर का जो कैनाल आप देख रहे हो तो वो है एड रेडियल। तो ये यहाँ पे अब इनका क्या रोल है वो हम देखते हैं। So the inhalant inhalant water current जो कि अंदर की तरफ वाटर आ रहा है वो उसकी wave enter the mouth and the passes through the narrow gastrogenital canal and into the gastric pouches. Okay, so gastric pouches की तरफ वो माउथ से वो वाटर आता है and finally through the unbranched radial canal enter the circular canal. तो unbranched जो circular canal होते हैं वहाँ से वो ये इंटर करती है सर्कुलर या रिंग कैनाल में। जैसे कि अगर हम यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाए तो हम बात कर रहे हैं सब अम्ब्रेलर सरफेस की नीचे वाले पार्ट की तरफ कि वाटर है वो माउथ वाला पार्ट होता है, वहाँ से वो वाटर आया और वाटर किस में, ये स्टोमच से होकर ये जो gastric pouches है उसमें आया, गैस्ट्रिक ये पाउचेस है, ठीक है, उसमें आया, यहाँ पे वाटर आएगा और वाटर यहाँ से आके unbranched यहाँ पे एड रेडियल कैनाल हो, एड रेडियल कैनाल होती है, जो कि हमने आठ नंबर एड रेडियल कैनाल के देखे। बाकी चार ब्रांच्ड है वो पर रेडियल कैनाल भी होती है, चार इंटर रेडियल कैनाल भी होती है। लेकिन जाते समय है वो जो आते समय जो वाटर जब आता है तो वो आता है वो आकर है वो stomach से होकर gastric pouches से होकर वो किधर एड रेडियल कैनाल के थ्रू है वो वाटर किधर की तरफ आ जाता है, पेरीफेरल पार्ट पे, मार्जिनल वाले पार्ट पे है वो ये ऐसे रिंग कैनाल है वो होती है, ये कैनाल है आउटर वाले पार्ट में, ठीक है। इस कैनाल पे ये रिंग कैनाल के अंदर है वो यहाँ पे वाटर है वो आ जाता है, ठीक है। अब आगे हम क्या पढ़ रहे हैं कि ये जो फ्रॉम the circular canal, अब ये जो आउटर वाले पार्ट में ये जो वाटर आ गया है वहाँ से जब वापस से वो बाहर की तरफ जाएगी, ये जो बाहर वाली जो वेव होती है वापस से शरीर से बाहर जाने वाला जो water current होता है उसको बोलेंगे हम exhalent water current. Okay, so exhalent water current return through the peripheral and inter peri sorry per radial and inter radial canal. So उस वो जब वापस आएगा वाटर तो वो इंटर रेडियल और पर रेडियल कैनाल के थ्रू आएगा और जाएगा तब circular canal की तरफ जाएगा, तब वो कौन सी कैनाल से होकर जाएगा, वो जाएगा एडरेडियल कैनाल की तरफ। Okay, so the per radial canal convey it directly into the stomach and uh, from where it passes into the gullet and finally exist uh, um, along the basal grooves of the oral arms. Okay, सो ये यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि ये जो adraial canal के थ्रू तो है वो अंदर की तरफ आया पानी, और पानी आकर वो वहाँ पे क्या पे ये यहाँ पे आ गया, ठीक है। ये है रेडियल कैनाल या रिंग कैनाल। अब जब वापस से जब जाएगा exhalent करंट है वो यहाँ पे क्या रहती है, कैनाल इंटररेडियल भी रहती है, पर रेडियल कैनाल भी वापस से आने के लिए यहाँ पे रहती है, ठीक है। वो प्रॉपर स्ट्रक्चर मैंने आपको पहले ही बता दिया कितने नंबर होते हैं, कैसे कैसे रहते हैं, ब्रांच कौन से रहते हैं, अनब्रांच कौन से रहते हैं, ठीक है। सो ये यहाँ से है वो रिंग कैनाल से है वो वाटर जब वापस से आएगा वो पर रेडियल या फिर इंटर रेडियल कैनाल से होकर वापस से आएगा, ठीक है। और वापस से यहाँ पे आते हुए स्टोमच से होते हुए जो gullet वाला पार्ट होता है, मेनुब्रियम वाला पार्ट, तो वहाँ से होके यहाँ पे oral arms रहते हैं, वहाँ पे oral arms के वहाँ पे भी जाते हैं और माउथ पार्ट से वो वापस से बाहर आ जाता है वाटर, ठीक है, water current. सो जो interradial canal जो कि दो पर रेडियल कैनाल के बीच में कैनाल होती है। So interradial canal convey to the basal groove of the oral oral arms via exhalent and gastro-oral canal. So this arrangement greatly uh, prevent the mixing of water current. Okay, तो ये जो canal system है एडरेडियल से है वो रिंग कैनाल की तरफ जा रहा है और इंटर और पर रेडियल की तरफ से है वो बाहर आ रहा है, तो ये मिक्सिंग होने से बचा रहा है, ठीक है, वाटर को। सो अरेंजमेंट ग्रेटली, सो ये हमने देख लिया। And the contraction of the bell uh, during locomotion and movement of the oral arms help in the circulation, uh, one uh, complete circulation. So ये जो contraction होता है बेल मार्जिन का, जो contraction locomotion के दौरान, तो वो है वो वो भी हेल्प करता है circulation में। और एक पूरा circulation जब साइकिल होता है इनहेलेंट और exhalent का, तो वो ट्वेंटी मिनट उनमें लगता है, ठीक है। तो एक प्रॉपर circulatory साइकिल में बीस मिनट का समय लगता है। So the circulation of water helps in nutrition, respiration and excretion and reproduction. So इनमें सब में है वो circulatory system का हेल्पफुल है वो होता है, रोल प्ले होता है, ठीक है। अब respiration एंड excretion की बात करें, so Aurelia has no special organ for respiration and excretion obviously, ठीक है। उसमें ऐसा नहीं है कि respiration के लिए गिल्स वगैरह है, ठीक है, ऐसा वगैरह नहीं होता, गिल्स वगैरह ऑर्गन नहीं होता है। Circulation के साथ में जो वाटर के साथ में क्या आएगा, ऑक्सीजन आएगा, वो वाटर से ही डिफ्यूज़ होकर है वो सेल्स के अंदर चला जाएगा। जैसे गैस्ट्रोडर्मी सेल्स उसके पास में ही रहती है बहुत सारी सेल्स, तो उन सेल्स के अंदर डिफ्यूज़ होकर वो ऑक्सीजन चला जाएगा, और सी ओ टू है वो उन सेल्स से डिफ्यूज़ आउट होकर पानी के अंदर आ जाएगा। और एक्सक्रीटरी मटेरियल्स जैसे कि अमोनिया वगैरह हो गया, तो वो सेल्स से है वो एक्सक्रीट होकर बाहर पानी में आ जाएगा और पानी के exhalent करंट के थ्रू है वो बाहर निकल जाएगा बॉडी से। तो वो ये सिंपल circulation के साथ में ही उनका excretion और respiration हो जाता है वैसे, ठीक है।
तो अगर पढ़ें तो जैसे oxygen dissolve into water diffuse uh, directly into the epidermis as well as the gastrodermis. Okay, so जो मैंने आपको बताया वही है। Both of uh, which are constantly bath by water because cells है वो सारी पानी में है, वो ऐसे बाथ रहती है। And carbon dioxide and nitrogenous waste diffuse out into surrounding water. And some works are the uh, opinion that the that the sub uh, subgenital pit facilitated a gaseous exchange. Okay, so this is based on the observation that uh, at the time of uh, swimming for water constantly living at the pit and the fresh water uh, will dissolve oxygen enter into them. Okay, so ये कुछ वर्कर्स है, कुछ साइंटिस्ट काइंड ऑफ हम बोल सकते हैं, उनके द्वारा ये ऑब्जर्व हुआ है कि ये जो हमने देखा था इंटररेडियस कैनाल के ऊपर जो हमने जेनाइटल पिट्स देखा था, एक ओपनिंग अपर्चर देखा था जिसका फंक्शन अननाउन था, जो कि गोनेड्स के अंदर खुल ओपन नहीं होता है, ठीक है, उसका गोनेड से कोई कनेक्शन नहीं होता है, लेकिन उसका नाम है सब जेनाइटल pits, only open pore होता है, ये कैनाल के ऊपर ये देखने को मिलता है अपर्चर। तो कुछ साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग है वो ये भी है, वो circulation में इनका योगदान रहता है। ये देखा गया है कि फ्रेश वाटर उसके अंदर की तरफ जा रहा है और सी ओ टू वाला पानी है वो बाहर आ रहा है, तो ऐसा ऑब्जर्व उन्होंने किया है। खैर 99% weight of jellyfish formed by water. Okay, so क्योंकि मीजो या फिर canal system में वाटर प्रेजेंट होता ही है ऑल द टाइम, तो उनका जो वेट है वो 99% पानी का ही बना हुआ होता है aurelia का। And nothing is known about the nature of the excretory product. तो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट प्रॉपर अमोनिया ही होता है या फिर क्या होता है वो अननोन है एक बार के लिए। सो, इतना ही था इस वाली वीडियो में, हमने circulation के बारे में प्रॉपर डिटेल से देख लिया। नेक्स्ट वाली वीडियो में aurelia jelly fish का जो नर्वस सिस्टम है और सेंसरी जो पार्ट होते हैं वो सारा हम दे-, देखने को, देखने वाले हैं पार्ट 5 में, ठीक है, जिसमें नर्वस सिस्टम में नर्व नेट, डिफ्यूज नर्व और रोपेलिया जो टेंटिकुलोसिस्ट होते हैं वो, और सेंस ऑर्गन जो रोपेलिया के ऊपर जो लगे रहते हैं टेंटिकुलोसिस्ट में जो कि स्टेटोसिस्ट होते हैं, और cilia और ओल्फैक्टरी पिट, वो भी हम नेक्स्ट वाली वीडियो में देखने वाले हैं। तो टिल देन टेक केयर। और ये जो लिंक है playlist की वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, या फिर कमेंट आप कर देना, ठीक है। Bye bye.